हलो हलो स्वामालेकूम स्वालेकूम सर तो अभी हमारे साथ टेलिफोनिक लाइन पर जोड़ा है हाई ये नायट अली जो हमारे लाइजिंग्सिट्व कॉंसल जम्मो कश्मीर के एक स्ट जो हमारे जोदपूर में सर बहुत सारे जो जवरीन है जो एरान से सर आने के बाद उनके बारे में सर आपके क्या कहने हैं ये जोदपूर का ही मसला नहीं है घाज़ाबाद भी है वहां पर तीन जेगे पर अभी रखा हुआ है उन सब का कॉरेंटेन खत्म होते ही उनको लाना है जोर्मेंट ने अपने जमारे में लेखा हुआ है हम लोगों को इना परिशान मदद अपने आपका मदद करना चाहिए सब कुछ गूर्मेंट के पर नहीं चोड़ना चाहिए लेकिन इस वकार जो प्रॉलम आ रहा है वहां पर कुछ लोगोंने मैसेज यह है कि हमको यह प्रॉलम है हमको वहां के गूर्मेंट की नोटिस में डाला गया है यूटी की होते होते वो लोग अपने आप जो है वो लोग घर पहुझना शुरू हो जाएगा इंशाल्ला तो सर आपका क्या मेसेज है पुरा हमारे जो लदाग अंवेस्टेशन है क्योंकि लागडोन जो है वह हमारे पदान महंतिरी ने सर आगे एक्टेंड किया लेकिन हमारे ने जोंने झाल सभिया अदिस्टेशन को तो आपका क्या मेसेज राएक सर पुरा लदाक याओं को इस लागडोन पाबली का साथ पुरा ही तु़रा हिंदुसतान में लोक डून चल रहा है लोग अखे ले में लोगडोन नहीं है जब ग़्रम तो लोगों के सैफटे के लि यह हमारे लोगों का शूर है, हमारे लोगों का निग्नियाती है, उन्होंने साथ देखे जो है, यह अमरे आपको बचाने कोशिश कर रहे हैं, लेकर मेरा यह है कि आएंदा भी जो है, हम लोगों को तरीके से मनलब जिस तरह गौर्मेंट बोर रहा है, उससे बेहना जिस तरह गौर्मेंट बोर रहा है, उससे तरह से हमको चलना पड़ेगा, बाकि हमारे लोगों कुछ प्रॉलम्स है, वो प्रॉलम्स यह कौंसल ने भी पहुंचा दिया, मैंने भी उनको बता दिया था, वो सारा जो सिस्टम अश्टा इस तरह करते जाएंगे वो लो, तो हमें उमेद है कि गौर्मेंट जो हमारे लोगों ने हमारे डिमांड रखे हैं, हमारे कौंसल के तरुब मैंने खुद भी बोला था, वो सुन लेंगे उनका बात सुनके, और आगे काम करने को कोशिश कराएंगे हो लो, इंशाल्ला, आज सुबे से सार, एक न्यूस वाड़ लोगों को यही मेसेज दे रहा है कि लगडोन को फालो कीजिए क्यूंकि यह के पैंडिमीक बेमारी है, जो पुरा हिंदुस्तान के साथ सब पुरा वोड इसको जहेल रहा है, तो इसने अच्छा एक मेसेज दिया कि जो हमारे वहां पर जोथपूर में हो या कई भी हो या एरान में जो फासा है, तो उनको हमारे हिंदुस्तान की गौर्णमें उनका जो मलब करोटाइन में रहा है, उनका प क्योंकि एक बिमारी है जो एक दूसरे से पहुंचा थेंक्यू सर हजी सब्सक्राइब